Torex cough syp 100 ml की ये सिरप है, 99 रुपीज में आपको ये सिरप मिल जाएगी। कंपोजिशन की बात करें तो 5 ml जो दवा आप मरीज को देंगे उसके अंदर Diphenhydramine hydrochloride 12.5 mg के रूप में और Terpin hydrate इसमें 7.5 mg के रूप में, Ammonium chloride 125 mg और Sodium citrate 55 mg के रूप में 5 ml content के अंदर मिलेगा। अब इसके यूज की बात करें तो इस दवा का इस्तेमाल जो है एलर्जी वाले जो मरीज हैं जिनको सर्दी, खांसी, जुकाम इस तरीके की और साथ में कफ की समस्या है तो इस कंडीशन में हम टोरेक्स सिरप को इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा इस सिरप का जो इस्तेमाल है मेटाबॉलिक सिंड्रोम, पित्ती निकलने की स्थिति में, यानी वे लोग जिनको पित्ती यानी त्वचा के ऊपर जो पित्ती निकलती है उस स्थिति में, और सफर के समय या दौरान उल्टी या मतली की समस्या, यानी उल्टी मतली का तात्पर्य इसमें यानी चक्कर आने से है, तो इन स्थिति में हम इस सिरप को इस्तेमाल कर सकते हैं। साइड इफेक्ट की बात करें तो इस तरीके के मरीज जिनको पहले से किडनी डिसीज की समस्या है, लिवर डिसीज की समस्या है या फिर हृदय रोग की समस्या है, तो वे लोग इस दवा को लेते समय सावधानी बरतें। Sharkoferrol syp, तो इस सिरप के अंदर जैसा कि आप देख पा रहे होंगे Calcium, - iron, vitamin इस तरीके की चीजें दी हुई हैं और Alembic कंपनी का ये ब्रांड है। मार्केट रेट दो सौ नवासी रुपए में आपको 450 ग्राम ये सिरप मिल जाएगी, क्योंकि सिरप पर यही लिखा हुआ है। अब इसके यूज की बात करें तो इस सिरप का जो इस्तेमाल है खून की कमी, भूलने की बीमारी, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी में, मांसपेशियों की ऐंठन में और गर्भावस्था के कारण Calcium की कमी जो आई है उसको पूरा करने के लिए कभी-कभी गठिए की समस्या में भी इस सिरप को दे दिया जाता है। उच्च कोलेस्ट्रॉल की अगर समस्या है तो उस कंडीशन में भी हम इस सिरप को इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अस्थि मृदुता की समस्या में, विटामिन बी थ्री और डी की कमी में, इस तरीके की समस्या में हम Sharkoferrol syp इस्तेमाल करते हैं। साइड इफेक्ट की बात करें तो इस सिरप का साइड इफेक्ट केवल एक व्यक्ति जिसको सिकल सेल एनीमिया की समस्या है उसको 90% साइड इफेक्ट होने की समस्या होंगी। बाकी के कुछ लोग ऐसे हैं जिनको दवाइयों के जरिए साइड इफेक्ट होते ही हैं, यानी उनकी जो बॉडी है वो सेंसिटिव है, वो एलोपैथिक जो दवाएं हैं वो उनको सूट नहीं होती, तो साइड इफेक्ट के तौर पर यानी ब्रेडिकार्डिया की समस्या, यानी मंद नाड़ी, बेहोशी, लूज मोशन, खुजली, या फिर काला मल उनका आ सकता है, या फिर ज्यादा दिनों तक आपने या फिर डोज ज्यादा लिया तो आप में कैल्शियम का जो स्तर है वो बढ़ सकता है। तो बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।